दोस्तों आप सभी लोग मेथी दाना यानि की फैनेगरिक सिल्ट्स के बारे में नो डाउट अच्छी तरह से जानते होंगे मेथी दाने के फादे काफी सारे यूट्यूब वीडियो में देखे भी होंगे इसमें कोई शक नहीं है कि मेथी भैंकर रोगों को खत्म करने में बहुत इफेक्टिव औसधी है आईरवेट के नजरिये से इसके कई सारे हेल्थ पेनिफीट है जिसे बहुत कम लोगों को पता है लेकिन आज मैं मेथी दाने के तीन तरह के प्रयोग बताऊंगा मेथी में कुछ ऐसी खास क्वालिटी होता है जो आपके वजन को कम कर सकते हैं ज़डते हुए le गिरते हुए बालों को रोख सकते हैं साथ ही इसके इस्तमाल से ग्लोइंग सकीन भी आप पा सकते हैं पर इसके लिए आपको मेथी दाने को सही तरीके से इस्तमाल करने के अलग-अलग तरीका जानना होगा, जिससे आप मेथी का पूरा फाद उठा सकें। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, बालों को जल्दी लंबे घने बनाने के लिए, स्कीन बेदग गलोइंग बनाने के लिए और वजन को तेजी से घटाने के-लिए, में पकरने किस तरह के मेथी दाने के लिए कशन का क्या है? इसके लिए आपको एक ग्लास पानी में एक चमच मीथी जाने डाल कर उसे किसी चीज से ढख लें और उसको रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें मेथी जाने में भरपूर मातर में फाइबर पाय जाता है जो हमारे मेटाबोलिजम सिस्टम को इंक्रीज करता है जिससे एक्स्ट्रा कैलोरी बर्न होता है और जिससे काफी जल्दी वेट लॉस होता है मेथी खाने से दोस्तों भूख यानि की खाने की इक्षा कम हो जाता है जिससे हम बेकार की कैलोरी बॉड़ी के अंदर इंक्रीज करने से बच जाते हैं तो करना क्या है सुभा जब आप देखेंगे मेथी नाना फूल चुका होगा और उसका कलर भी पानी में आ गया है मेथी के सारे गुण इस पानी में आ चुका है अब इस ड्रेंग को छान लीजे और इसमें आधा नीमगू नी चोर लीजे साथ में आप इसमें एक चिम्मच शहद और थोड़ी सी मात्रा में काला नमक एड़ करतीजे अगर आप डाबिटिक हैं तो शहद यहां पर नहीं लेन आपका वजन चार से पांच किलो तक कम होता हुआ दिखेगा गर्मी के मौसर में इस तरह आप मेथी का पानी पी सकते हो मेथी दानों को यहां पर खाना नहीं है क्योंकि इसकी तासिर गर्म है और इस गर्मी के मौसर में बॉड़ी को नुक्सान भी पहुचा सकता है तो जि आपको करना यह है कि आप दो चम्मच मेथी ले लीजिए और इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर दीजे रात बरी से ऐसे ही रहने दीजे सुबह जब आप देखेंगे कि मेथी दाना फोल चुका होगा और उसका कलर पानी में आ गया है अब इस मेथी को मिक्सी की सहायता से पेश्ट तयार कर लीजे अब इस पेश्ट को बाउल में लेकर इसमें दो चम्मच नारील का तेल एड़ कर दीजे और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे अब इस पेश्ट को लेकर बालों के सकल पर अच्छे से अपलाई कीजे और इसे ऐसे ही 40 मिनट तक के लिए रहने सही रिजल्ट पाने के लिए आप इस नुस्खे को हफ्ते में एक बार जिरूर करें। यह नुस्खा अपनाने के कुछी दिनों के बाद आप देखेंगे कि बालों के गिरने की जो समस्या है वो कम होने लगे की। मेथी में प्रोटीन भरपूर मातरा में होती है जो गंजेपन को खत्म करके नए बालों की रीग ग्रोथ करता है। इसमें मौझुद पोटैश्यम समय से पहले बालों को सफिध होने से भी बचाता है और मेथी में मौझुद लैसितिन बालों के जड़ों को मजबूत बनाता है। अब तीसरा प्रयोग जानते हैं जो है त्वाचा के लिए। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है। दो चम्मच मेथी को थोड़े से पानी में भीगो कर रादभर के लिए रखना है। और सुबा भीगाऊए मिथि को पीस लेना, इसका पेश्ट बना लेना है, फिर एक बावल में 2 चमच मिथि का पेश्ट लेना है, और फिर इसमें आड़ कर देना है 2 चमच क करड़, यानी की दही. इसके लावा इसमे एड कर दीजे एक चमच हनी और साथ में डाल दीजे आधा चमच निम्बू का रस अगर आपका स्किन सेंसिटीव है तो आप निम्बू को स्किप भी कर सकते हैं और फिर इन सभी चीजों को अच्छे से मिला लीजे आप देख सकते हैं हमारा मिथी का फेस तैयार हो गया है अब इस फेस पैक को लेकर फेस पर अपलाई कीजे और इसे ऐसे ही 20-25 मिनड तक लगा रहने दीजे इसके बाद इसे नॉर्मल पाने से फेस वाश कर लीजे ऐसा आपको विक में दो बार करना है आपका स्कीन निखर जाएगा स्कीन से दाग धब्बे दू हो जाएगे दोस्तों मेथी के बीज किल मुहासों को दूर करने के साथ सार स्कीन की डेट सेल्स को निकालने में हल्प करते हैं या आपके स्कीन को पोस्टन देते हैं और लंबे समय तक जवाँ बनाया रखते हैं इस तरह वीक में आप दो से तीन बार इसका इसका इस्तमाल का फायदा उठा सकें धन्यवाद